खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। अब इसी में हम डाल देते हैं मछली में स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं और नमक डालकर अब मछली अच्छे से मिला लेंगे। और टमाटर हम डाले हैं तो मछली को अब 5 मिनट तक और भूनेंगे, यानी अच्छे से टमाटर, ताकि इसी में मसाला में अच्छे से भुना जाए।
मछली और चावल बनकर फिलहाल तैयार हो चुका।
नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से आपके अपने चैनल village cooking uncle में। तो दोस्तों चलिए हम आज बनाएंगे यानी गरई मछली। तो मछली बनाना शुरू करते हैं। तो आप लोग से विनती है कि आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर आप लोग नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम ले लिए गरई मछली, जो कि काला वाला गरई मछली है और खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। और गरई मछली में कांटा कहे तो बहुत ज़्यादा यानी कम होता है। और मछली में सबसे पहले हम चोइयाँ छुड़ा लेंगे। ये हाथ में हम थोड़ा सा राख लगा लिया और राख लगाकर मछली काटने से काफ़ी अच्छा यानी कहे तो कट जाता है मछली और हाथ स्लिप भी नहीं करता है, यानी हाथ बहुत ज़्यादा स्लिप करता है। मछली में सबसे पहले हम चोइयाँ छुड़ा लेंगे। और गरई मछली में कांटा बहुत कहे तो बहुत एक ही होता है, यानी बहुत कम होता है, ज़्यादा मछली में गुद्दा होता है। और सभी हम पंखों की मछली में का अब काट लेंगे अच्छे से। और लोग खाना पसंद करते हैं, आप लोग कमेंट में लिख कर जरूर बताइएगा। अब मछली हम काट लेते हैं। हम काट लिया और गल्फर निकालना होता है तो यहाँ से बीच में से काट लेंगे और अच्छे से अब साफ कर लेंगे मछली। मछली हम दो टुका कर लेंगे, बीच में से काट देते हैं। थोड़ा मछली बड़ा बड़ा है इसलिए हम दो दो टुका कर देंगे। सभी मछली हम इसी तरह काट लेंगे अब आराम आराम से। और मछली काटने में काफ़ी टाइम यानी कहे तो 30 मिनट लगेगा। तो मछली हम काट लेते हैं, आप लोग ऐसे ही वीडियो में बने रहिएगा। देखिए मछली हम काट लिए अच्छे से राख लगाकर। चलिए मछली अब हम धो लेते हैं। तीन तीन बड़ी हाँ धो दो पहले मछली अब हम धो लेते हैं और मछली को अच्छे से अब रगड़ लेंगे ताकि इसमें जो चोइयाँ बचा हुआ होगा छूट जाएगा अच्छे से। और मछली को अब साफ पानी में 5-6 पानी अच्छे से धो लेंगे। मछली हम अच्छे से रगड़ लिए और मछली को 2-3 पानी अब अच्छे से साफ पानी में धो लेंगे।
देखिए मछली को हम 5-6 पानी अच्छे से अब धो लिए, मछली बिल्कुल साफ़ हो गया है। अब देखिए मछली हम अच्छे से धो लिए और चूल्हा धरा लिए। अब चलिए मछली बनाएंगे। आज हम मछली फ्राई नहीं करेंगे, ऐसे ही बनाएंगे, यानी मसाला मिलाकर। मसाला डाल देते हैं, 2 चम्मच के करीब हम डाल दिए पिसा हुआ सरसों। इसी में हम मछली में डाल देते हैं 2 चम्मच के करीब धनिया पाउडर। आप अपने हिसाब से मसाला ले सकते हैं। और यहीं पे ले लेंगे 1 चम्मच के करीब हम लेंगे जीरा और काली मिर्च पाउडर, और तीखा अनुसार हम ले लेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर 1 चम्मच और आधा चम्मच ले लेंगे। आज हम बुका हुआ मसाला ही डालकर बनाएंगे। और आधा चम्मच करीब हम ले लेते हैं कलर के लिए हल्दी पाउडर। सभी मसाला हम ले लिए, सभी मसाला हम डाल दिए। और गरई मछली में सरसों डालने से काफ़ी टेस्टी होता है, तो पिसा हुआ सरसों हम डाल दिए हैं। और यहीं पर अब डालेंगे थोड़ा सा हम पानी, बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालें ताकि मसाला अच्छे से यानी भीन जाए। और देखिए मसाला को अब अच्छे से हम मछली में मिला लेते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर पीस कर मसाला भी डाल सकते हैं, काफ़ी टेस्टी मछली होता है। तो आज हम मछली बनाएंगे सौन मौन कर, जो कि खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है और फ्राई करके भी बनता है तो अच्छा लगता है। तो आज हम बहुत दिन बाद यानी बनाए मसाला एक ही में मिलाकर। और देखिए अच्छे से मसाला हम मिक्स कर लिए मछली में। और मछली अब हम ढक कर रख देते हैं 5-10 मिनट के लिए, ताकि अच्छे से सेट होगा। नमक हम नहीं डाले हैं, नमक बाद में डालेंगे। मछली बनाने के लिए तेल डाल देते हैं। और देखिए तेल हम यहाँ पे डाल दिए। तेल को अब अच्छे से गर्म करेंगे। तेल में डाल देते हैं काला वाला सरसों। सरसों डाल दिए और सरसों को अब अच्छे से चटका लेंगे। सरसों जब चटक जाएगा तब इसमें हम मछली डालेंगे। और देखिए मसाला भी अच्छे से मिल चुका है। अब हम तेल में मछली डाल देते हैं। मछली डाल दी और मछली को अच्छे से अब चलाकर हम भूनेंगे। और देखिए कितना मस्त मछली भुनाने लगा। मछली को अब हम 5 से 7 मिनट तक अच्छे से भूनेंगे ताकि मसाला और मछली अच्छे से भून जाए। तेल में इसी तरह चला चला कर हम भूनेंगे। देखिए मसाला में हम मछली 7 से 8 मिनट तक अच्छे से भून लिए। और इसी में मसाला में अब हम डाल देते हैं, देखिए थोड़ा सा यहाँ पे पीस लिए लहसुन एक जवा और एक टमाटर बड़ा साइज का। इसी में अब ग्रेवी डाल देते हैं और अच्छे से मछली में मिला लेंगे। और मछली में डालने से काफ़ी अच्छा कलर भी आता है टमाटर का, और टमाटर डालने से मछली खट्टा खट्टा खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। अब इसी में हम डाल देते हैं अब मछली में स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। और नमक डालकर अब मछली अच्छे से मिला लेंगे। और टमाटर हम डाले हैं तो मछली को अब 5 मिनट तक और भूनेंगे, यानी अच्छे से टमाटर, ताकि इसी में मसाला में अच्छे से भुना जाए। और देखिए टमाटर डालने से काफ़ी अच्छा कहे तो मछली में कलर आ गया है। मछली देखिए हम अच्छे से भून लिया और टमाटर डालने से काफ़ी अच्छा कलर आ गया। मछली में हम पानी डाल देते हैं और पकाने के लिए हम मछली में पानी डाल दिए। अब अच्छे से मिला लेंगे और मछली हम पकाएंगे। मछली हम फ्राई नहीं किए तो थोड़ा सा पकाने में मछली टाइम लगेगा। और मछली को हम मसाला में अच्छे से भून लिए हैं। और देखिए पानी डाल दिया, अब नहीं डालेंगे पानी। अब ढककर मछली हम पका लेते हैं, ढक देते हैं। अब चलिए मछली अब हम चेक कर लेते हैं। और देखिए मछली कितना मस्त पकने लगा और मछली में अच्छा सा उबाल भी आ गया और कलर भी आ गया। मछली थोड़ा सा और पका लेंगे, उसके बाद मछली हम उतारेंगे। और आप चाहे तो मछली में टमाटर काट कर डाल सकते हैं, हम टमाटर पीस कर डाल दिए हैं। देखिए मछली बनकर तैयार हो गया। मछली पूरा हम गाढ़ा बना लिए। मछली अब हम उतार लेते हैं। रासा वाला बनाए हैं चावल से खाने के लिए। और मछली अब हम उतार लेते हैं।
वो करता बनावता वही हो जाई त काहे।
चलो तो देखिए दोस्तों, यानी मछली और चावल बनकर फ़िलहाल तैयार हो चुका है। आज Gari Machhali हम लोग बनाए तो आज दोस्तों फ्राई कर मछली नहीं बनाया गया, ऐसे ही बनाया गया, यानी सौन बनकर देसी स्टाइल में दोस्तों ऐसे ही हम लोग खाते हैं पूरा बिंदास। आइए आप लोग खाने के लिए। और चलिए देखिए खाना खाने में दोस्तों लेट हो गया है हमारा। भुनका भी बनता है तो मस्त होता है, ऐसा ही बना है तो काफ़ी मस्त लग रहा है दोस्तों। और गरई मछली है, जिंदा मछली थी, एकदम ताज़ा मीठ लग रहा है, काफ़ी मस्त लग रहा है। तो चलिए दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आप लोग को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और जो भी मेरे प्यारे साथी भाई एवं बहन और दर्शकगण पहली बार चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही प्यार सपोर्ट बनाए रखें दोस्तों। और मछली बनाकर एक बार जरूर रेसिपी शेयर कीजिए हमारे साथ। फिर आप लोग से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, take care, bye bye दोस्तों।